नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि तीस पचपन के बोर्ड की जो है wiring कैसे करते हैं और बिल्कुल ही आसान तरीके से बताऊंगा, जिसे कि हमारे जितने भी भाई हैं वो बिल्कुल ही आसान तरीके से इसकी जो wiring है वो समझ जाएं। सारे मैंने जितने भी कंपोनेंट है वो सारे ले लिए हैं और सब मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे किसके कनेक्शन कैसे होंगे, इस बोर्ड की आप wiring कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये है हमारे पास तीस पचपन का बोर्ड। ये आपका अस्सी से नब्बे वाट तक आपको ये जो आउटपुट है वो दे देता है। अब यहाँ पर देखिए जो transformer यूज होता है वो होता है हमारा अट्ठारह जीरो अट्ठारह पाँच एम्पियर का transformer. ये देखिए, तो यहाँ पर हमारा जो इसके अंदर transformer यूज होता है वो होता है दोस्तों हमारा अट्ठारह जीरो अट्ठारह पाँच एम्पियर। तो पाँच अट्ठारह जीरो अट्ठारह पाँच एम्पियर का हमारा इसमें transformer यूज होता है। और देखिए transformer के जो कनेक्शन है, तो मैं आपको देखिए कनेक्शन दिखा देता हूँ। तो देखिए पहला कनेक्शन होगा हमारा यहाँ पर, जो हमारा ए सी ए होगा। दूसरा होगा हमारा यहाँ पर, ये देखिए, और तीसरा ग्राउंडिंग होगा हमारा यहाँ पर, ये हमारा ग्राउंडिंग है, ये होगा हमारा यहाँ पर। तो देखिए जो हमारा अट्ठारह अट्ठारह और जीरो, इस तरीके से ये हमारे कनेक्शन होंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं दोबारा आपको बता दिए कि ये एसी हो गया, ये एसी हो गया और ये हो गया हमारा जीरो, जो हमारा बीच वाला वायर होता है transformer का वो। तो देखिए transformer के वायर कंप्लीट हो गए हमारे। अब आ जाते हैं यहाँ पर ट्रांजिस्टर पे। तो देखिए इसमें चार ट्रांजिस्टर दिए गए हैं। ये वाला जो प्रिंट है ये खाली है एकदम। तो यहाँ पर देखिए ट्रांजिस्टर के जो कनेक्शन है वो कैसे होते हैं। तो देखिए पहला यहाँ पर होगा बेस, फिर कलेक्टर, फिर ई मीटर, इस तरीके से बेस कलेक्टर ई मीटर। फिर यहाँ पर होगा बेस कलेक्टर ई मीटर, तो इसमें भी देखिए बेस कलेक्टर ई मीटर। फिर यहाँ पर होगा बेस कलेक्टर ई मीटर। इसी तरीके से मतलब कि चारों ट्रांजिस्टर के जो है कनेक्शन होंगे, बेस कलेक्टर ई मीटर, इस तरीके से चार ट्रांजिस्टर के कनेक्शन हो जाएंगे। अब ट्रांजिस्टर कैसा होगा देखिए, ट्रांजिस्टर आपका इस तरीके से होता है तीस पचपन, ये देखिए इस तरीके से होता है। तो देखिए एक तरफ से तो ये ज़्यादा बड़ा है, एक तरफ से थोड़ा साइज इसका कम है, तो वहां से ही इसका जो है स्टार्टिंग होता है। देखिए ये ट्रांजिस्टर कुछ हमारा इस तरीके से बना हुआ है, यानी कि थोड़ा लंबे टाइप में इस तरीके से। तो इसकी जो ये दो पिने हैं, एक साइड में ज़्यादा है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पर इसकी ये वाली पिन जो है हमारी बेस, और जो इसका बॉडी होता है, वो होता है हमारा कलेक्टर और जो ये वाला पिन होता है, ये ई मीटर तो इस तरीके से देखिए, ये तीनों वायर एक एक Transistor का यहाँ पर लगेगा। तो ये हो गया हमारा बेस कलेक्टर ई मीटर अगर मान के चलिए आपके पास जो Transistor है बावन सौ है, इसमें आप बावन सौ लगाना चाहते हो तो बावन सौ Transistor जो है हमारा, ये हो गया हमारा बावन सौ। तो ये हमारा Transistor कुछ इस तरीके से होता है। इसमें तीन पिनें होती है तो इसमें होती है हमारी बेस कलेक्टर ई मीटर तो ये Transistor हमारा इस तरीके से लगेगा, यानी कि इसका बेस कलेक्टर ई मीटर इस तरीके से है, इसका बेस कलेक्टर ई मीटर ये दोनों Transistor इस तरीके से इनकी wiring है। तो यहाँ पर देखिए चारों Transistor की आपने wiring सीख ली, बहुत ही आसान है, इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। एक बार आप अगर थोड़ा ध्यान से पूरा वीडियो देखेंगे तो आप पूरा समझ जाएँगे। अब आ जाते हैं यहाँ पर देखिए बास ट्रेबल के बोर्ड पे एक यहाँ पर Transistor लगाया जाता है, ये देखिए ये Transistor इसके साथ में कभी कभी आता है, कभी कभी नहीं आता है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि बहुत से जो हमारे amplifier होते हैं वहाँ पर जो है पाँच Transistor लगे होते हैं बहुत से amplifier में। तो वहाँ पर क्या होता है कि जो एक Transistor होता है वो उसके कनेक्शन यहाँ होते हैं। तो इसके कनेक्शन कैसे होंगे, तो यहाँ पर देखिए आप ये भी Transistor लगा सकते हैं और आप चाहे कोई छोटा Transistor लगा रख लगा सकते हैं जो हमारा जैसे कि सी बीस तिहत्तर होता है वो भी लगा सकते हैं। तो देखिए अगर आपको तीस पचपन लगाना है तो उसके कनेक्शन कैसे होंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर भी बेस कलेक्टर ई मीटर ही होता है। तो यहाँ पर देखिए ये वाला जो पिन है ये बेस हो गया, जहाँ पर हमारा जीना डायबोर्ड लगा होता है। ये देखिए जीना डायबोर्ड लगा हुआ है, ये हमारा बेस हो गया, ये हमारा कलेक्टर हो गया, ये हमारा कलेक्टर है जहाँ पर हमारा सप्लाई का देखिए कैपेसिटर का जो पॉजिटिव पॉइंट है वहाँ पर हो गया हमारा कलेक्टर, और ये हो गया हमारा ई मीटर। ये हमारा जो ई मीटर है ये जाता है हमारा देखिए जो बास ट्रेबल के बोर्ड है, देखिए यहाँ पर हज़ार सोलह कैपेसिटर लगा हुआ है, एक यहाँ पर हज़ार सोलह कैपेसिटर लगा हुआ है। इस Transistor का दोस्तों काम ये है कि यहाँ पर जो वोल्टेज है वो 12 से 15 वोल्टेज वो पहुंचाता है, क्योंकि यहाँ पर जीना डायबोर्ड से पहले वोल्टेज कम हो गई, फिर बेस पे वोल्टेज आई, बेस ने क्या काम करा, जो ई मीटर से वोल्टेज है पॉजिटिव वो यहाँ पर भेजा ई मीटर पे, ई मीटर ने क्या काम करा कि इस बास ट्रेबल बोर्ड को जो है सप्लाई दे दी। जब तक आप यहाँ Transistor नहीं लगाओगे आपका बोर्ड जो है वो ऑन नहीं होगा, उसके अंदर कोई भी ऑडियो नहीं आएगी। तो आपने ये वाला Transistor का भी सीख लिया। और अगर आपके पास कोई छोटा Transistor है, जैसे कि ये देखिए बीस तिहत्तर Transistor है, तो इसका पहला number base collector E meter, तो यहाँ पर देखिए ये Transistor हम इस तरीके से भी लगा सकते हैं। और अगर बड़ा है आपके पास तो मैंने आपको बता ही दिया कि उसके जो बेस कलेक्टर ई मीटर जो कनेक्शन है वो कैसे हैं। ये Transistor हम इस तरीके से भी लगा सकते हैं, ये, ये देखिए इस तरीके से भी हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आ गया बेस कलेक्टर ई मीटर, इस तरीके से ये Transistor लगा रहेगा, हमारा बोर्ड जो है वो ऑन रहेगा। जो छोटा Transistor भी लगा सकते हैं आप, बड़ा भी लगा सकते हैं।
अब देखिए हमारे जो हैं ट्रांजिस्टर के सारे कनेक्शन हो गए। अब ये आ जाते हैं हमारे देखिए बास ट्रेबल। ये देखिए ये जो बास ट्रेबल है हमारे, इसके सीधे सीधे कनेक्शन होते हैं। ये पहले देखिए हमारा देखिए वॉल्यूम होता है ये वाला, ये थ्री पिन का होता है। तो देखिए पहले तीन पिन तो इस वाले पे लग जाएगी, फिर जो इसकी आगे वाली पिन है वो तीन पिन इधर बास पे लग जाएगी। तो दोनों बास के कनेक्शन एक वॉल्यूम में पूरे हो जाएंगे इस तरीके से। पहले तीन पिन यहाँ, फिर तीन पिन यहाँ, इस तरीके से डबल वाला वॉल्यूम यूज कर लेते हैं। तो तीन तीन पिन जो है वो एक ही वायर में हो जाती है। तो इसी तरीके से ट्रेबल का है, ट्रेबल की पहले तीन पिन यहाँ पर आ गई, फिर ये तीन पिन आगे वाले वॉल्यूम की जो है वो तीन यहाँ आ गई। इस तरीके से बास ट्रेबल जो है वो हमारा कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए मैंने बास ट्रेबल के कनेक्शन बता दिए, ट्रांजिस्टर के आपको बता दिए, transformer के बता दिए, और हमारा जो यहाँ पर एक जो पांचवा Transistor होता है उसके भी मैंने कनेक्शन बता दिए। अब बचा है हमारा ऑडियो इनपुट इसके अंदर कि ऑडियो इनपुट हम इसे कैसे देंगे। ऑडियो इनपुट का देखिए यहाँ पर देखिए तीन प्रिंट है, लेफ्ट राइट और ग्राउंड, तीन प्रिंट हो गए हमारे पास। देखिए ये वॉल्यूम है सिक्स पिन का, तो यहाँ पर देखिए मैं सिक्स पिन बना देता हूँ। ये देखिए ये हो गई हमारी सिक्स पिन का वॉल्यूम, तीन पिन इसके अंदर आगे है, तीन पीछे है। अब देखिए ये वॉल्यूम मैंने इस तरीके से रखा हुआ है, इसकी जो लास्ट वाली पिन है तीनों वो मैंने यहाँ पर दो, दोनों को जोड़ दिया, तो ये हो गया हमारा ग्राउंडिंग, ठीक है। फिर हमारा जो पिन नंबर दो है ये हो गया हमारा यहाँ पर लेफ्ट, ये हो गया हमारा यहाँ पर राइट, और ये हो गया हमारा आउट, ठीक है दोस्तों, ये हो गया हमारा आउट। अब ये आउट जो तीनों वायर है ये कहाँ जाएगी, ग्राउंडिंग हमारी बोर्ड की बीच वाली पिन पे, लेफ्ट और राइट हमारी लेफ्ट और राइट। अब बची हमारी वॉल्यूम की आगे वाली पिन है, आगे वाली पिन कहाँ जाएगी वो मैं आपको बताता हूँ। अब यही ग्राउंडिंग वाला पॉइंट है, सीधा हम यहाँ से आगे ले लेते हैं, किसी पे शॉर्ट नहीं करना, सीधा ग्राउंडिंग का पॉइंट यहाँ ले लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हो गया ग्राउंडिंग, ठीक है। फिर ये वाला पॉइंट हो गया हमारा लेफ्ट। तीनों वायर कहाँ जाएगी, ये तीनों वायर जाएगी हमारे ब्लूटूथ कार्ड में। ब्लूटूथ कार्ड में आपने यहाँ पर देखा है ना, ये लिखा हुआ है देखिए लेफ्ट, फिर राइट और फिर ऑडियो ग्राउंडिंग। और ये वाला जो पिन है हमारा यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है A N T. A N T का मतलब हुआ जो हमारा एफ एम का एंटीना होता है उसका वायर यहाँ लगा देते हैं। और यहाँ पर ये जो हमारा यहाँ पर लिखा हुआ रहता है देखिए are in, R L in और ग्राउंड, ये हमारा ऑक्स हो गया, ये ऑक्स होता है हमारा। तो इसके तो कनेक्शन हमें करने नहीं है क्योंकि ऑक्स इसमें ब्लूटूथ में पहले से ही दिया हुआ होता है, तो ऑक्स के कनेक्शन हम करेंगे नहीं, हम सिर्फ आउट, ये जो आउट है तीनों वायर ये जाएगी आपके वॉल्यूम की pin number one, pin number one, फिर बीच वाला तीन नंबर, ये ग्राउंडिंग। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर ये वाला लग गया और आउटपुट हमारी सीधी बोर्ड में चली गई, जो बोर्ड की हमारी ये हो गई हमारी लेफ़्ट, ये हो गई हमारी राइट और ये हो गया हमारा ग्राउंड। तो इस तरीके से देखिए अब ये wiring हमारी कंप्लीट हो गई। अब बची इसके अंदर स्पीकर की वायर, कि स्पीकर की वायर हम कहाँ लगाएँगे। ये बोर्ड तो हमारा पूरा कंप्लीट हो गया, wiring भी कंप्लीट हो गई। अब इसका जो स्पीकर वायर है वो लगाएँगे हम, जो हमारा पाँच वाट का रजिस्टेंस लगा हुआ है। अब देखिए ये रजिस्टेंस यहाँ दोनों शॉर्टिंग है, ये रजिस्टेंस यहाँ पर दोनों शॉर्टिंग है। तो यहाँ पर देखिए ये दो रजिस्टेंस यहाँ पर आ गई, देखिए ये आ गई, और ये रजिस्टेंस दोनों यहाँ पर ये आ गई। तो दोनों पिन इनके देखिए शॉर्ट है आपस में। तो यहाँ से हमारा होगा स्पीकर आउटपुट। तो स्पीकर आउटपुट पे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है स्पीकर। अब स्पीकर का देखिए एक पॉइंट यहाँ आ गया, तो दूसरा पॉइंट हमारा कहाँ जाएगा? एक पॉइंट हमारा ये हो गया स्पीकर का, तो दूसरा, तो ये है हमारा स्पीकर का रेड वाला वायर, जो स्पीकर का हमारा आर ई डी, जो हमारा रेड वाला वायर होता है स्पीकर का, वो हो गया हमारा यहाँ पर। लेकिन जो हमारा ब्लैक वाला वायर होगा ग्राउंडिंग का, वो जाएगा हमारा transformer के ज़ीरो वाली वायर पे। जो transformer का ज़ीरो वायर होता है या कैपेसिटर के दोनों पिने एक साथ जो यहाँ पर जुड़ी हुई होती हैं, दोनों पे जाता है ग्राउंडिंग पे। तो एक वायर यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया, फिर दूसरे स्पीकर का एक वायर यहाँ हो गया, एक वायर जी पे हो गया। तो इस तरीके से देखिए हमारे पूरे बोर्ड की wiring जो है कंप्लीट हो गई। अब देखिए यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो लगा हुआ है बाईस सौ पैंतीस। अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा बेस और अच्छा चाहते हैं तो यहाँ पर आप लगाएँगे सैंतालीस सौ पैंतीस वोल्ट का कैपेसिटर, तो उससे जो है बेस जो है आपको थोड़ा और अच्छा मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर मेरे पास बहुत भाई के कमेंट आते हैं कि सर हम जब कोई नया सर्किट लाते हैं, बनाते हैं और वो चलता नहीं है। ये हमेशा याद रखें, जब हम मार्केट से इस बोर्ड को लेके आते हैं तो बहुत से आदमी कोई इसे इस तरीके से मार्केट में फेंक देता है, कोई इसको इस तरीके से फेंक देता है। तो यहाँ पर क्या है, इसमें ड्राई का प्रॉब्लम आ जाता है। तो जब कभी भी आप नया बोर्ड लगाएँ तो पहले देखें कि उसके सारे कंपोनेंट कहीं ड्राई तो नहीं है। अब देखिए ये नया बोर्ड है एकदम, इसमें अभी तक देखिए कोई भी सोल्डिंग वगैरह नहीं है, ये देखिए। अब इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए कमियाँ क्या क्या है, तो आपको भी पता लगेगा कि नया बोर्ड हमें किस तरीके से देखना पड़ता है। अब देखिए इसके अंदर देखिए ये वाला देखिए, इसमें कैपेसिटर लगा हुआ है, देखिए हज़ार सोलह। अब देखिए यहाँ पर देखिए ये प्रिंट ड्राई है, ये देखिए, ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ जो आपको एकदम साफ दिखाई देगा। ये देखिए ये प्रिंट ड्राई है, ये देखिए। अब मैं देखिए आपको यहाँ पर देखिए शॉर्टिंग दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर देखिए जो transistor लगा हुआ है, देखिए यहाँ पर शॉर्टिंग है, ये शॉर्टिंग हो गया, ये यहाँ पर देखिए ड्राई हो गया, ये देखिए। और यहाँ पर जो पाँच वाट का रजिस्टेंस लगा हुआ है, ये देखिए यहाँ पर भी मैं दिखाता हूँ, ये ये देखिए, ये रेजिस्टेंस भी देखिए ड्राई है। तो इस तरीके से जब कभी भी आप नया बोर्ड लाते हो तो नया बोर्ड पहले अच्छी तरह उसे चेक करो। चेक करने के बाद उसका सारा सोल्डिंग चेक करो, उसका ड्राई वगैरह चेक करो कि कोई प्रिंट उसमें शॉर्ट तो नहीं है या कोई कंपोनेंट हमारा ड्राई तो नहीं हो रहा है। इस तरीके से पूरा कंपोनेंट देख के फिर उसके बाद ही बोर्ड को असेंबल करें। उससे क्या होगा, आपका बोर्ड लगाते ही चल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम उसमें नहीं आएगी। क्योंकि देखो कभी कभी क्या होता है, हम नए नए जो है कंपोनेंट या बोर्ड वगैरह लाते हैं, डायरेक्ट लगाते हैं और वो नहीं चलता है। उसमें यही प्रॉब्लम होती है शॉर्टिंग की या ड्राई की। तो ये ड्राई था, अब देखिए मैंने इसे देख लिया, अब मैं इसको दोबारा से अच्छी तरह सोल्डिंग करके, सोल्डिंग करने के बाद जो है इसको ड्राई व्राई हटा के फिर उस उस समय बोर्ड लगाऊंगा। तो उस समय क्या है, मुझे कोई दिक्कत नहीं आएगी, बोर्ड एकदम बढ़िया चल जाएगा। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को जोर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।